Hey guys, welcome back to my channel. As you know, मैं हूं sandhya. सो आज मैं आपके साथ skincare routine के बारे में बताने वाली हूं। जी हाँ, skincare routine आपको कभी भी अपनी स्किप नहीं करनी है। I know lockdown चल रहा है, आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं मिल रही होंगी, तो ज़रूरी नहीं कि मार्केट की चीज़ों से अपनी skincare routine करें। हमें अपनी घर की चीज़ों में ही काफ़ी, किचन में स्पेशली बहुत कुछ मिल जाता है कि आप अपनी skincare routine को कंटिन्यू कर सकते हो और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ बन सकती है। सो, ये skincare routine आप ज़रूर फॉलो करिएगा, बहुत इजी है। फाइव टू टेन मिनट लगेंगे आपके। अब आप, अब आप अपनी स्किन को फाइव टू टेन मिनट तो दे ही सकती हो, क्योंकि अगर आप अपनी स्किन का ख्याल नहीं रखोगे तो फिर कौन रखेगा। और इस वीडियो में मैंने घर के और मार्केट के दोनों प्रोडक्ट्स बताए हैं जो आपको इस टाइम अवेलेबल हो, आप उससे अपनी skincare routine फॉलो कर सकते हो। तो without any further ado let's get start.
So first step है क्लींजर। यहाँ पे मैं गुड वाइब्स का यूज़ कर रही हूँ। ये बहुत ही माइल्ड face wash है, आपको हमेशा माइल्ड face wash ही यूज़ करना है। और अगर इस टाइम आपके पास कोई भी face wash अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह पे कच्चा दूध या बेसन दोनों ही यूज़ कर सकते हो। मैं नाइट में बेसन ही यूज़ करती हूँ और morning में face wash. बेसन और कच्चा दूध दोनों ही आपको आपके फेस को, को अच्छे से क्लीन करते हैं।
तो मैं बहुत अच्छे से अपने फेस को क्लीन कर लूँगी, देन टैप वाटर से अपने फेस को वॉश कर लूँगी। आपको ध्यान रहे कि आपको ज़्यादा हार्शली रब नहीं करना है अपने फेस को, बहुत ही माइल्ड तरीके से करना है। फिर अपने आप, आप अपने फेस को वॉश कर लें। देन आपको बिल्कुल ड्राई नहीं करना है, उसको वेट ही रखना है। तो सेकंड स्टेप है scrub. जी हाँ, मैं यहाँ पे कोई भी, अ, मार्केट का scrub यूज़ नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मार्केट के scrub जो है मुझे सूट नहीं करते, मुझे काफ़ी इरिटेशन होने लगती है। तो मैं हमेशा बेसन और टमाटर ही यूज़ करती हूँ। यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून ऑफ बेसन लिया है और हाफ टमाटो लिया है। तो इनको मैं जेंटली, बहुत जेंटली आपको अपने फेस को scrub करना है, कोई भी बिल्कुल भी हार्श नहीं होना है आपको अपने फेस के साथ। और बहुत अच्छे से आपका फेस क्लीन हो जाएगा। Black heads, white white heads और जो एक्सेस ऑयल निकलता है हमारे फेस से वो भी रिमूव कर देगा। तो आप यहाँ पे बहुत अच्छे से scrub कर लीजिए अपना फेस। देन आपको टैप वाटर से वॉश कर लेना है और बिल्कुल भी आपको ड्राई नहीं रखना है। आपको हमेशा अपना फेस जब भी scrub करें या face wash यूज़ करें तो आपको हमेशा अपना फेस वेट ही रखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा फेस कितना क्लीन और ग्लोइंग लग रहा है अभी।
सो स्टेप थ्री है टोनिंग। टोनिंग हमें कभी भी स्किप नहीं करनी है। मैं यहाँ पे गुड वाइब्स का रोज़ वाटर वाला tonerr यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी tonerr यूज़ कर सकते हो, लाइक कुकुम्बर, लेवेंडर और सिनेमन, काफ़ी टाइप के tonerr आते हैं, आप कोई भी परचेज़ कर सकते हो।
वैसे आप घर पे भी उस, अगर आपके पास इस टाइम कोई भी tonerr अवेलेबल नहीं है तो आप घर पे भी बना सकते हो। लाइक आप एक छोटी सी बॉटल ले लीजिए, उसमें हाफ रोज़ वाटर मिला लीजिए और हाफ एलोवेरा जेल, और आपका tonerr तैयार है बहुत अच्छा। तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हो। टोनिंग का कोरियन beauty स्किन में काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, क्योंकि जो कोरियन की स्किन आप खुद जानते हो कि बहुत अच्छी होती है, काफ़ी टाइट होती है। तो टोनिंग हमारे फेस को बहुत टाइटनिंग करता है और हमारे जो open pores हैं उनको मिनिमाइज़ करता है, और जो स्कार्स की प्रॉब्लम हो जाती है हमें, एक्ने की प्रॉब्लम होती है, उन सबसे रिलीफ करता है। तो टोनिंग हमें यहाँ पे five to eight time spray करके हमेशा डैबिंग मोशन में ही करनी है, क्योंकि डैबिंग मोशन से हमारे जो इस ब्लड सर्कुलेशन मोशन है काफ़ी एक्टिव हो जाता है, जिससे हमारा फेस काफ़ी ग्लो करता है। तो आपको टोनिंग करनी ही करनी है। अगर आपको बिल्कुल अपनी स्किन को फ्लॉलेस और ग्लोइंग बनाना है तो टोनिंग कभी भी स्किप नहीं करनी है। आप देख सकते हो मैंने five minimum five to eight time तो करना ही करना है। स्प्रे करके आपको डैबिंग मोशन में पूरे फेस को डैप करना है। बहुत रिलीफ मिलता है, हमारा जो फेस है बहुत सूदिंग और कामिंग लगता है। ये morning skin care routine है, तो ये मेरा morning फेस है, क्योंकि morning में आप देख सकते हो मेरा फेस काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग वाला रहता है, काफ़ी स्वेलिंग रहती है मेरे फेस पे। तो या यहाँ पे टोनिंग बहुत अच्छे से मैं कर रही हूँ। आपको भी बिल्कुल ऐसे ही करना है, बिल्कुल भी ये नहीं कि आप सिर्फ एक बार या दो बार tonerr लगा के डैबिंग मोशन कर लो। मिनिमम मिनिमम आपको फाइव टाइम तो यूज़ करना ही करना है। तो आप देख सकते हो इस इस टाइम मेरा फेस कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है और कितना ब्राइट लग रहा है मेरा फेस। मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और काफ़ी सूदिंग लगता है, आपका फेस काम लगता है।
जिनको भी ज़्यादा ही कुछ लार्ज open pores की प्रॉब्लम है तो वो एक मंथ वन मंथ अगर आप टोनिंग बहुत अच्छे से मत करोगे तो आपका फेस बहुत ज़्यादा टाइटन हो जाएगा और आपकी जो open pores की प्रॉब्लम है बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। तो आप tonerr ज़रूर ट्राई करिए, open pores के लिए तो tonerr बहुत अच्छा है।
तो यहाँ पे मेरी टोनिंग कंप्लीट हो चुकी है। आप देख सकते हो कितना ग्लोइंग लग रहा है मेरा फेस।
सो स्टेप फोर है मॉइस्चराइज़र। हमें अपने फेस को कभी भी बिल्कुल भी ड्राई आउट नहीं रखना है, हमेशा मॉइस्चराइज़ रखना है अपना फेस। मैं यहाँ पे लैक्मे का peach milk soft cream moisturiser use कर रही हूँ। ये ऑयली स्किन वालों के लिए परफेक्ट मॉइस्चराइज़र है। अगर आ, आपके पास जो आपको सूट करता हो, जो आपके पास इस टाइम अवेलेबल हो, आप वो मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो। बेसिकली हमें अपने फेस को मॉइस्चराइज़ रखना है। अगर आपके पास कोई भी इस टाइम मार्केट का मॉइस्चराइज़र नहीं है तो आप दूध की जो मलाई होती है ना, आप वो यूज़ कर सकती हो, बेस्ट मॉइस्चराइज़र का काम करती है। और साथ ही आप अपने नेक को भी मॉइस्चराइज़ कर लें और देख सकते हो आप मेरा फेस कितना ज़्यादा प्लम्पी लग रहा है।
मॉइस्चराइज़र करना बहुत ज़रूरी है अपने फेस को। सो या फाइनल मेरा आप फेस देख सकते हैं कितना शाइनी और ग्लोइंग लग रहा है। I am happy with my face. So and finally मैं यहाँ पे गुड वाइब्स का लिप बाम यूज़ कर रही हूँ। आप वैसलीन भी यूज़ कर सकते हो। आपको अपने लिप्स को बिल्कुल मॉइस्चराइज रखना है। लिप बाम ऑलवेज़ आपको हमेशा अपने लिप पर लगाए रखना है ताकि आपके लिप बिल्कुल चैप और ड्राई ना लगें। So.
So that is today's video. I hope आप सबको मेरी skincareroutine अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर मतलब ज़रूर बताइएगा कि आपको skincareroutine कैसी लगी और आप भी इसे ज़रूर फॉलो करिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में and don't forget to subscribe my channel. Please subscribe कर देना और साथ ही बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कर देना ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक तुरंत मिल जाएंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।